Welcome back to your own channel Chart Commando friend. चलिए देखते हैं कल nifty, finnifty, bank nifty में किस तरीके का मौके मौके मिल सकते हैं, कौन सा है वो ट्रेड सेटअप जो हमें प्रॉफिटेबल बना सकता है। सब कुछ हम देखेंगे, एक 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 करके देखेंगे। और आपने अभी तक स्टॉक कमांडो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत बड़ी भूल कर रहे हो, क्योंकि वहाँ पे मैंने ऑलरेडी रोज के लिए स्टॉक देता हूँ, स्विंग के लिए देता हूँ, पोजिशनल के लिए देता हूँ, इन्वेस्टमेंट के लिए देता हूँ। अभी ऐसे मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहिए या दूर रहना चाहिए, वो भी मैंने वहाँ पे दिया है। मराठी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, क्योंकि वहाँ पे Chart Commando मराठी पे भी मैंने वीडियो डालना शुरू कर दिया है। तो चलिए डायरेक्टली हम शुरू करते हैं। nifty 50, निफ्टी ताई निफ्टी ताई काय करता। तो यहाँ पे हमने देखा कल एग्जैक्ट, और यहाँ पे ये युगों युगों से हमने आपको ये टिफिन दिया था और ये टिफिन का आज ब्रेकआउट हुआ है। मैंने कल भी बताया था आपको 19,949, 90,949, 99, तो ये जब लेवल बहुत क्रूशियल है, अगर ये ब्रेक हो जाता है तो हम इसका रिटेस्ट करने का इंतज़ार करने पोजिशनल के लिए। इंट्राडे में तो हमने लाइव में ट्रेड लिए थे, आज का मॉर्निंग का लाइव नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। एग्जैक्ट उसी तरीके से मार्केट चला। अगर आप करते हो अटेंड लाइव Chart Commando का लाइव तो वीकली रहोगे प्रॉफिटेबल डे 5। जम गया कि नहीं जम गया तो नीचे कमेंट में बताना। ये रिवर्सल आएगा और यहाँ पे बेरिश प्रेशर कैंडल बनाएगा तो उसके नीचे करेंगे सेल, छोटा सा सा प्यारा स्टॉप लॉस। पहला टारगेट जो रहेगा यहाँ पे, पहला टारगेट दूसरा टारगेट छोड़ दीजिए, डायरेक्टली ये यहाँ पे 19,500 के लेवल हमें दिखा सकता है और उसके भी नीचे यहाँ पे जा सकता है। लेकिन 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 यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जो रहेगा बीस हज़ार फिफ्टी सेवन झालं का जेवण, तो उसके ऊपर अगर बुलिश प्रेशर कैंडल जाके क्लोज होती है तो ही हम बाइंग का सोचेंगे, नहीं तो नहीं सोचेंगे। ये हमें ध्यान रखना है, राइट। और इसको छोटे टाइम फ्रेम में और देखने की कोशिश करेंगे तो बड़ा एनालिसिस मैंने मराठी चैनल पे भी डाल दिया है, थोड़ी देर में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे अगर हम इधर देखिए, ये ट्रेड था हमारा मॉर्निंग का भी ज़बरदस्त ट्रेड गया, one S two two three का प्रॉफिट निफ्टी में मिला, finnifty में बहुत प्रॉफिट मिला। तो यहाँ पे अगर हम देखने की कोशिश करेंगे तो ये अभी एक tiffin resistance range resistance range जो है इंट्राडे के लिए निकल के आई है, और वो रेंज जो है ट्वेंटी थाउजेंड, एग्जैक्ट 20,000 का रेजिस्टेंस है, उसको अला राम लगा रखा है हमने, राइट। अगर ये ऊपर की तरफ बाउंस हो सकता है कल मार्केट, राइट, तो अगर ऊपर की तरफ बाउंस होता है और इसी एरिया में किधर भी बेरिश प्रेशर कैंडल बनाता है तो उसके नीचे करेंगे सेल, छोटा सा सा प्यारा सा स्टॉप लॉस 25।
पच्चीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के आप यहाँ पे पहला टारगेट जो आ सकता है nineteen thousand nine hundred fifty, nineteen thousand nine hundred, फिर nineteen thousand eight hundred fifty, इस तरीके के टारगेट हमें नीचे की तरफ देखने को मिल सकते हैं। हम बुलिश, बुलिश तो नहीं होंगे, लेकिन हम बाइंग का इंट्राडे के लिए कब सोच सकते हैं, अगर ये बीस हज़ार के लेवल अच्छे तरीके से बुलिश प्रेशर कैंडल के साथ ब्रेक होता है तो इसके हाई के ऊपर कर सकते हैं बाय, जो कि पॉसिबिलिटी मुझे थोड़ा कम लग रही है कल के लिए, राइट, क्योंकि सौ पॉइंट नीचे है अभी मार्केट ऑलरेडी, तो उस हिसाब से आपको प्लान करना है। नेक्स्ट अगर हम देखने की कोशिश करेंगे bank nifty में भी आ, सेम यहाँ पे हुआ है, लेकिन bank nifty थोड़ा सा स्ट्रांग दिख रहा है। Actually H D F C bank चार परसेंट गिरा है, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था जो ट्रेंड लाइन और एच डी एफ सी का स्ट्रक्चर दिया था हमें, तो पहले जो ब्रेकआउट हो रहा था तब हम बुलिश थे, लेकिन ट्रेंड लाइन और बाकी काउंट जो है इलाइट के काउंट और ट्रिपल एम के काउंट और बाकी सारे स्ट्रेटजी से वो फुल बेरिश बन चुका था। तो उसके ऊपर एक वीडियो चाहिए क्या, नीचे कमेंट में मुझे बताना, तो मैं separate H D F C bank क्या करे क्या करे कि ना करे, ये कैसी मुश्किल है, कोई तो बता दे इसका हल ओ मेरे भाई, तो ये मैं डाल दूंगा। यहाँ पे forty five thousand three hundred seventy six इसके नीचे ले सकते हैं हम रिस्क, लेकिन इसका सपोर्ट लिया है bank nifty ने और बुलिश प्रेशर कैंडल बनाई है सेवन वन आवर में, तो ये यहाँ पे सपोर्ट लेके अगर ऊपर जाए थोड़ा सा देखना पड़ेगा हमें यहाँ पे, जब तक ये लेवल के नीचे कैंडल क्लोज नहीं होती पूरी तरीके से हम पोजिशनली शॉर्ट नहीं जाएंगे, राइट। लेकिन शॉर्ट कैसे कर सकते हैं हम, अगर ये खेलते खेलते इधर आ गए और बेरिश प्रेशर कैंडल बनाई तो इसके नीचे कर सकते हैं सेल, छोटा सा नन सा प्यारा सा स्टॉप लॉस, पहला टारगेट जो रहेगा, पहले टारगेट ब्रिगेड क्या डायरेक्टली फोर्टी फोर थाउजेंड तक के टारगेट आ सकते हैं। यहाँ पे हज़ार से डेढ़ हज़ार पॉइंट नीचे मार्केट जा सकता है। इंट्राडे के लिए हम क्या कर सकते हैं उसमें अगर हम देखने की कोशिश करेंगे तो इंट्राडे के लिए आ, ये सारे हमने ये ये देखो इसमें bank nifty में बहुत ज़बरदस्त one S two four five का टारगेट मिला। अब कल के लिए जो यहाँ पे अब बचा बड़ा डब्बा निकल के आया, रेजिस्टेंस रेंज जो forty five thousand six hundred seventy से लेकर forty five thousand five hundred twenty बरकारी बंटी, तो यहाँ तक अगर मार्केट आता है और इस रेंज में अगर बेरिश प्रेशर कैंडल बनाता है उसके नीचे करेंगे सेल, छोटा सा ना सा स्टॉप लॉस। यहाँ पे पहला टारगेट जो रहेगा forty five thousand five hundred का रहेगा, ये ध्यान में रखना है हमें। दूसरा target forty four thousand four hundred, forty five thousand four hundred, forty five thousand three hundred, इस तरीके से हम यहाँ पे नीचे जा सकते हैं। एक ही कंडीशन में हम यहाँ पे बुलिश हो सकते हैं, अगर कोई भी पंद्रह मिनट की कैंडल बुलिश प्रेशर के साथ forty five thousand six hundred seventy तू नहीं नहीं तो नहीं। तो इसके ऊपर अगर क्लोज हो जाती है तो हमको उसके ऊपर कर सकते हैं बाय, लेकिन बहुत छोटे टारगेट रहेंगे और पॉसिबिलिटी मुझे वो कम लग रही है, तो उस हिसाब से आपको प्लान करना है। लेकिन ये ब्रेक करके रिटेस्ट करता है तो फिर फिनिश खलास कसम ऊपर की तरफ एक रैली देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे तो finnifty में भी हमारा जो सपोर्ट रेंज था two twenty thousand two twenty five मैंने आपको कल परसों नरसों तरसों बताया था और वो आज ब्रेक हो चुकी है। और कल के लिए एक थोड़ा सा रिटेस्ट की तरह रितेश देशमुख आ सकता है और जैसे यहाँ पे रितेश आएगा और उसके बेरिश प्रेशर कैंडल बनाएगा तो उसके नी, लो के नीचे करेंगे सेल फॉलो अप कैंडल पे छोटा सा सा प्यारा सा स्टॉप लॉस। पहला टारगेट जो रहेगा जो हमारा twenty thousand two hundred, twenty thousand one hundred fifty, twenty thousand one hundred, इस तरीके के टारगेट नीचे की तरफ आएंगे। और ये चूंकि पोजिशनल है तो यहाँ पे 19,500 तक के भी टारगेट हमें आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे finnifty का अगर दूसरा ट्रेड देखा जाए छोटे टाइम फ्रेम में इंट्राडे में, तो finnifty का यहाँ पे कुछ किया नहीं है शायद। तो finnifty का यहाँ पे हम करते हैं दोबारा से, तो इधर हमें टिफिन निकालना होगा, हाई से लेकर ये लो तक हम निकालेंगे। टिफिन कैसे निकालना है पता नहीं है, तो सब कुछ फ्री में मैंने ऑलरेडी दिया है। यहाँ पे DSG zone Chart Commando ऐसा सर्च करिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। और इससे भी एडवांस लर्निंग करना चाहते हो, करियर बनाना चाहते हो, तो Chart Commando एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और वहाँ पे एडवांस सीख सकते हो। ट्रिपल एम का एडमिशन प्रोसेस शुरू हो चुका है। जिनको भी व्हाट्सअप या ईमेल आया होगा, आप, आप अपना सीट बुक करें, नहीं तो अगर वो आपने नहीं आपका रिप्लाई आया चंद दो दिन चार दिन में, तो फिर वो आप इंटरेस्टेड नहीं हो ऐसा समझ के आपके लिस्ट में नेक्स्ट बच्चे को आपका नंबर उनको दिया जाएगा। तो वो हिसाब से ध्यान करिए, फिर बाद में व्हाट्सअप करने से कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे देखेंगे तो finnifty twenty thousand five hundred two two hundred fifty nine, तो ये कल भी हमने रेजिस्टेंस यहाँ पे आ, एक मिनट रेजिस्टेंस बरोबर निकाला है ना, हाँ ओके। तो ये यहाँ पे रेजिस्टेंस रहेगा मेन। यहाँ पे अगर कल बाउंस हो जाता है मार्केट तो यहाँ पे इसी रेंज में आके यहाँ पे बेरिश प्रेशर कैंडल बनाएगा, नीचे करेंगे सेल। एग्जैक्ट हुआ मार्केट में, देखिए निफ्टी हो फिर निफ्टी bank nifty हो, सारे ट्रेड हमारे सक्सेसफुल रहे। इसके लो के नीचे करेंगे सेल, छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पे रखना है twenty thousand two hundred, twenty thousand one hundred fifty, twenty thousand one hundred, इस तरीके के टारगेट आ सकते हैं। और अगर ये सीवियर फॉल रहा तो फिर 19,600 जैसे कि मैंने बड़े टाइम फ्रेम में बोला था वो यहाँ पे टारगेट आ सकते हैं। ग्लोबल लोकल वगैरह क्यों क्या बोल रहे हैं वो भी देखेंगे यहाँ पे। और।
यहाँ पे आएंगे हम डेली चार्ट पे और यहाँ पे मिड कैप निफ्टी को मैंने आपको अगर याद होगा आपको तो मैंने ये आ, इधर तो दिया ही था, लेकिन 75 मिनट में ये दिया है आपको। ये 40,989 के ऊपर यहाँ पे मार्केट बुलिश हो जाएगा, नीचे ये किधर भी यहाँ पे रिटेस्ट करके फॉल कर सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे स्मॉल फाइनेंस में भी, स्मॉल कैप मार्केट में भी ये यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके नीचे जा रहा है, तो फिर और नीचे भी जा सकता है, ये ध्यान रखना है हमें। और स्मॉल कैप मिड कैप में स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहना है, जहाँ पे भी हिट हो गया हिट हो गया, उसमें कुछ नहीं कर सकते हम, राइट। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट होना बहुत अच्छी बात है। बापू सेहत के लिए ट्रेलिंग एसएल सपोर्टिव है, हानिकारक नहीं है। तो ये देखिए अभी भी इंडिया विक्स उसी रेंज में है, 125 पॉइंट का फॉल हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। शायद इसने कवर कर लिया है, नीचे से वीक आई है एस जी एक्स ने। और इधर देखेंगे डीजेआई का फ्यूचर भी देखेंगे तो ये एडवांस बॉम्ब बन गया है क्या इधर, तो ये नीचे ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं हुई है और ये सपोर्ट ले सकता है शायद। ये तो ऊपर की ट्रेंड लाइन ब्रेक होके अपना ट्रिपिट ब्रेक होके रिटेस्ट हुआ है। अगर ये सही हुआ फिनिश खलास खत्म, हमारे मार्केट में अच्छी रैली आ सकती है। और डी एक्स वाई भी यहाँ पे देखेंगे तो ये गिर रहा है, तो अच्छा साइन है हमारे मार्केट के लिए। लेकिन ये एच डी एफ सी का रिगार्डिंग मैं सेपरेट एनालिसिस करूँगा कि क्या हुआ एच डी एफ सी का, क्यों हुआ, कैसे हुआ, कहाँ हुआ, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। डी जे ए को भी देखेंगे तो यहाँ पे फ्यूचर वहाँ पे बुलिश दिखा रहा है, लेकिन ये ट्रायंगल ब्रेक होने का इंतज़ार हमें करना पड़ेगा। आ, और नैस्डैक जो है सेम साइडवेज टू, यहाँ पे भी अगर हम निकालेंगे तो आप मुझे बताइए नैस्डैक में बॉम्ब बन रहा है, एडवांस लॉन्ग बन रहा है या शॉर्ट बन रहा है, आप नीचे आप कमेंट ज़रूर करना। एस एन पी 500 भी देखेंगे, वही कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सोल्यूशन कुछ पता नहीं, सोल्यूशन से पता चला तो क्वेश्चन क्या था पता नहीं। तो ये यूएस ऑयल बहुत अच्छी रैली के बाद दो दिन थोड़ा सा टैली हुआ है, शांत हुआ है थोड़ा, लेकिन देखेंगे कि क्या होता है इसमें। उस हिसाब से अगर ये निगेटिव हो जाता है तो अच्छा है हमारे मार्केट के लिए। और यूएसडी आईएनआर भी देखेंगे तो बेरिश है, तो ये भी हमारे लिए अच्छा है। ये सारे अच्छे साइन दिख रहे हैं तो एक अच्छी रैली ऊपर की तरफ हो सकती है। गोल्ड ने जो किया था होल्ड सपोर्ट को, और अभी ट्रेंड लाइन भी ब्रेक हो रहा है तो चांसेस है कि गोल्ड ऊपर जा सकता है। ये निगेटिव है अपने लिए। अगर ये सपोर्ट लेके गोल्ड ऊपर जा रहा है, इसका मतलब गोल्ड में पैसा जा रहा है, तो मार्केट से पैसा निकलेगा। सिल्वर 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 सिल्वर, ओ सिल्वर तो यहाँ पे सिल्वर ब्रेक हुआ, रिटेस्ट हुआ, ब्रेक हुआ, रिटेस्ट हुआ, चल ही रहा है। सेम सपोर्ट पे आता है फिर बाउंस करता है, फिर सेम सपोर्ट पे आता है फिर बाउंस करता है। देखता है कितने कि, देखेंगे कितने दिन चलता है ये। और यहाँ पे साइडवेज इसको इथेरियम और बिटकॉइन को देखने का कोई मतलब ही नहीं है। नेचुरल गैस तो गिरते ही जा रहा है, अभी भी इसी ट्रायंगल में है। तो नेचुरल गैस का एपेक्स बहुत दूर है। मुझे तो लग रहा है नेचुरल गैस अभी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तीन महीने ऐसे ही खेलेगा। अन्य कहीं ना कहीं रिकॉर्ड ब्रेक करके अभी शांत हुआ है। डैक्स भी है, अगर हम देखें ने कहीं पॉजिटिव दिख रहा है, स्ट्रक्चर जो दिख रहा है अच्छा दिख रहा है, बुलिश दिख रहा है। इसने टिफिन को सपोर्ट लिया है और यहाँ पे जर्मन लोगों ने भी सपोर्ट ले लिया है। तो उस हिसाब से एस बी आई कार्ड को शॉर्ट करने के लिए वॉच लिस्ट में डाल के रखिए। स्टॉक को डिटेल में देखना है, कल कौन सा स्टॉक क्या करना है, कैसे करना है, तो आप स्टॉक कमांडो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें। शेयर करिए मैक्सिमम लोगों तक, लाइक शेयर तो करना हक है आपका। और नीचे टेलीग्राम चैनल की लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में, वो उस पर आपको फंडामेंटल टेक्निकल सारे एनालिसिस हम दे रहे हैं, तो बिल्कुल आप उसका फ़ायदा उठा सकते हो। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए, यूं ही खुशियाँ बांटते रहिए। Bye bye for now.